So board exam नज़्दीग है पर कुछ चीजे हैं जो हमें हमारे ध्यान में रहनी चाहिए और कुछ बातों का हमें पता रहना चाहिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हम जो pain यूज करना है हमें बोड एक्जाम में वो कौन सा pain होना चाहिए क्यूंकि यार मैंने आप सभी को पहले से बताया था कि जो भी पेन आप बोर्ड एक्जाम में यूज करने वाले उस पेन को at least एक मैंने पहले से ही उसी ब्राण का पेन यूज करना स्टार्ट करो मैं तो अपने टाइम यूज कॉर्ण पेन यूज करना कि पहले लिखना स्टार्ट करो दूसरी बात कि paint कौन सा use करना है ball paint use करना है gel paint use करना है कौन सा देखो board के तरफ से कोई special rule नहीं बनायागा कि आपको यही paint use करना है बड़ यह भी बोला जाता है कि आप gel paint जहां तक avoid कर सकते हो वहां तक करो gel paint बिल्कुल भी use मत करो जिससे क्या होगा अब अगर मैं color की बात करो black और black या तो blue कौन सा color यूज़ करना चाहिए तो दोनों में साब कोई भी color यूज़ कर सकते blue भी better है black भी better है जो आपको अच्छा लगए भट एक ही paint एक ही brand का paint use करना यह मेरा आप सभी के लिए suggestion है और दूसरी बात अगर आप classroom में जा रहे हो जब exam में देने जाओगे तो एक ही brand का बाकी paint भी रखना नहीं तो एक blue paint है और एक दूसरे brand का blue paint है थोड़ा भी उसमें changes होता है और इसके गारण board exam में जब paper checking में जाता है जए हिंदोस तो